डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिद नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजरिंग करने का अनभव प्राप्त है। और अपने इसी अनभव और एक्सपटीज के साथ, डॉक्टर बंसल लेकर आये हैं एक स्टेट अब दियार्ट डाइग्नॉस्टिक सेंटर, पड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों, जैसे क्लॉस्ट्रफोबिया वो एंग्जाइटी क ध्यान में रखते हुए, हमने एक हाइटेक ऑडियो विज्वल, MRI सिस्टम लगाया है भाजपा व्यापारी नेता, विनेश शारदा के वयो व्रध सगे ताउजी, चंद्रमहन के मेरट शास्ति नगर एक ब्लॉक इस्थित, घर पर बदमाशोंने धावा बोलते हुए, दो लाख रुपे डूट किये बदमाश, खुद को सरकारी करमचारी बताते हुए भीतर घुसे थे, भीतर घुसते ही उन्होंने चंद्रमहन गोईल को जमीन पर पटक कर गले पर चाकु लगा दिया जाकु देख, व्रद कारुवारी ने खुद ही बोल दिया कि उन्हें कुछ मत कहो, जो ले जाना है ले जाओ, इसके बाद बदमाशोंने चंद्रमहन गोईल, उनके पत्मी वे नौकराणी को एक कमरे में बंद कर दिया बदमाशों के जाने के बाद उन्होंने शोर मचाया लेकिन किसी ने नहीं सुना, चार घंटे बाद वे किसी तरह बहार आये तो इस लूट का सभी को पता चला व्यापार के सिलसले में बहार गए भाचपान नेटा, विनिये शारदन ने फजबाट टॉट टीवी को बताया कि बदमाश घर से दो लाख रुपे कैस्ट ले गए है, सभी अधिकारियों से बात हो गई है सूसना पाकर भारी पुलिस बल शास्तिनगर F-44 में पहुच गया है, देखिए इस बारे में पिडित चंद महान गोयल ने यह जानकारी मीडिया को दी मेरे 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 खाना बनाती है इनको और अंदर ले जाकर के चाह भी लओ शावी में ने बता दिया कहा रखी है, वोनों ने अलमारी कोली रुपे लिए और मेरी वाइस और इसको तीनों को इस कमरे में बंद करके चले गए चाहर गंटे बाद रुपे बाद में बाद में लिए जाने बाद मेरे मेरे खाना बनाता है जाने देर को रही नहीं वह क्याकर समान बीदी गए ले खाया है? पचास पचास अजार के चार पैकेट वो केसे अंदर आए ना इस दिर्वाजित आए ना किवाड़ बंथे उन्होंने कहा है किवाड़ खोलो हमें गॉर्मेंट के आए हम गॉर्मेंट के आए लड़कियों के लिए कुछ वो चाहिए डोनिशन टाइप का तो बन का चलो कोई बंदे होंगे उन्हें आते ही मुझे पटक दिया जमीन पर मैं तब ही फमजगया मैं के मामला जो है गर्ड़ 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 चार गंटे बाद मेरी पड़ो फ़ालों ने आके निकाला मुझे हैं हम तीन जने थे बहुते हैं मैं मेरी वाइफ और मेरी कुक या करोबार करता है मेरा कारोबार करता था अब कुछ नहीं करता है बच्छे बाहर है आउट अफ इंडिया है अमरीका अच्छा पहुची जब आप कमरे में बंदे तो कैसे पॉड़ों संतर का पहुचे आवाज क्या कर रहे हैं बहुत शोर मचाया है हमने कोई भी नहीं आया ना इनको करता है में इस पहुची पढ़ोफियों को बाहर है इस कमरे में थे हम तो इसके आवाज बाहर तक प्धुच जाईगी नहीं जब ठक गए हम पढ़ गए अपने इसी कोल कर गे लेट गए हमने क्या करेंगे हमने कोई ने कोई आपकर पोली देगा पर इनको आप पर इनको आ यह नौचंदी थाने में एक बुजूर्गवार हैं जिनके यहां पर यह गटना हुई है जहां पर दो यूवक आए दौपएर के समय और डोनेशन लेने के बहाने वह गर में एंटर किये और फिर एक चाकू उन्होंने इस्तिमाल किया और चाकू से डरा कर इनसे करीब दो लाक रुपे की लूट उन्होंने की है जो पैसे थे वो अलमारी में थे जिसे वो ले गए हैं और जाते वे इन्हें बंद करके गए दरवाजे में लॉक में बाहर आने पर इन्होंने पुलिस को सूचिना दी और पुलिस बल यहां पर आया है मैं भी आया और गटना इस त करेंगे और सारे साक्षि संकलित करेंगे चाहिए वो इलेक्ट्रोनिक हो या मैनुवल हो तो उसको गटना को शिग्र से शिग्र हम अनावरन करेंगे और कड़ी कारिवाई होगी अब तक कितने बदमास थे दोनों नवयोक बताए जा रहे हैं जो थे और उन्होंने चाकू क का प्रयोग करके इनको डराया हालांकि किसी को भी इसमें चोट नहीं आई है और लेकिन इसमें दोलाक रुपे वो अलमारी में जो रखे थे वो ले गए हैं तो उनको हम शिग्रही कितने गंटे तक जोड़े हो बंदक बने रहे हैं जो दंपत्ति कितने गंटे तक दो कर दो